जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dream job with Ankit पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम degree kaise online करते हैं ये देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके पहले आपको हम दिखा देते हैं कि degree होती कैसे है। तो देखिए हमने एक degree मंगा के रखी है जो आपको दिखाते हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको उपाधि क्रमांक या degree सीरियल नंबर लिखा रहता है, यहाँ पे रोल नंबर लिखा रहता है, यहाँ पे क्यू आर कोड रहता है, इसको आप स्कैन करेंगे तो आपका डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटी का नाम रहता है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका डिपार्टमेंट लिखा रहेगा, कला स्नातक, जिस जिस सब्जेक्ट से आप किए रहेंगे स्नातक वो यहाँ पे आएगा, कला स्नातक या फिर विज्ञान स्नातक। नीचे आएंगे तो यहाँ पे दिखाई लिखा हुआ है, प्रमाणित किया जाता है कि सन 2020 में परीक्षा के उपरांत कला स्नातक की उपाधि के योग्य सिद्ध हो, होने पर फिर आपका नाम लिखा रहेगा। यहाँ पे नाम हमने हाइड किया है सिक्योरिटी पर्पज़ से। आपको फिर नीचे ईयर लिखा रहेगा, आपको दीक्षांत समारोह में उक्त उपाधि प्रदान की गई, श्रेणी यहाँ पे रहेगा। फिर सेम टू सेम यहाँ पे नीचे इंग्लिश में लिखा रहेगा और नीचे यहाँ पे साइन और कन्वोकेशन की डेट और इशू डेट आपकी यहाँ पे दिखाई रहेगी। यहाँ पे वाइस चांसलर के सिग्नेचर रहेंगे। तो इसी तरह degree होती है। अब हम देखेंगे यहाँ पे किस तरह से अप्लाई किया जाता है। तो इसके लिए आपको कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको डाल देना है csjmu dot A C dot in, या फिर सीधे आप csjmu डालेंगे तब भी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। इसे ओपन कर लेंगे। आप फ़ोन में भी ओपन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद जैसे ये पॉपअप आएगा इस पर आप क्लिक कर देंगे, कट जाएगा। फिर आपको देखिए कुछ इस तरह से ऑप्शन में आ जाना है। यदि आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है तो आप राइट साइड में थ्री डॉट में जाएंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डेस्कटॉप साइड का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर दीजिएगा और फ़ोन को लैंडस्केप मोड में रख लीजिएगा। तो आपको इस तरह से ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे आना है स्टूडेंट सर्विस वाले ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे आएंगे तो आपको यहाँ सबसे पहले नंबर पे देखिए एग्जिस्टिंग स्टूडेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट सर्विस में आपको मिलेगा online degree, marksheet, provisional migration, transcript. यहाँ पे इतनी चीज़ें आप ONLINE आवेदन यहाँ से कर सकते हैं। degree के लिए, मार्कशीट के लिए, प्रोविजनल सर्टिफिकेट या प्रोविजनल मार्कशीट के लिए भी ONLINE कर सकते हैं, माइग्रेशन के लिए भी यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी login ID, mobile number, date of birth मांगा जाएगा। चूँकि अभी हमारे पास लॉगिन आईडी है नहीं, हमने रजिस्ट्रेशन किया नहीं, तो फिर यहाँ पे आएंगे, रजिस्टर नाउ का ऑप्शन मिलेगा। रजिस्टर नाउ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे रजिस्ट्रेशन नाउ पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी। आपका सेशन कौन से, किस ईयर से लेकर किस ईयर तक का है। उसके बाद एग्ज़ाम टाइप आपसे पूछा जाएगा, रेगुलर प्राइवेट जो हो, कोर्स नेम यहाँ सेलेक्ट करना है, रोल नंबर ये सेलेक्ट करना है, ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालनी है, मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल के कंटिन्यू करना है। तो मेरे केस में यहाँ पे हमारा सेशन था 2018 का।
देखिए जैसे हमने यहाँ पे सेशन सेलेक्ट किया है, उसके बाद हमने टाइप रेगुलर किया तो यहाँ पे कोर्स नेम सारे आ गए हैं। अब यहाँ पे आप जो जो कोर्स kanpur university provide कराता है उसकी लिस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगी। आप उस कोर्स को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। चूँकि मेरे केस में बैचलर ऑफ आर्ट्स है तो मैं यहाँ पे बैचलर ऑफ आर्ट्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पार्ट या सेमेस्टर पूछ रहा है तो यहाँ पे हम थर्ड सेमेस्टर चूज कर लेते हैं। ये थर्ड पार्ट क्योंकि हमारे भैया थर्ड ईयर है। उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड ईयर का रोल नंबर डाल देना है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू करता है। दोस्तों जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके पास एक ओटीपी जाएगा मोबाइल पे। तो मेरे फ़ोन पे एक ओटीपी आ गया है, आपको ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। फिर नीचे आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपसे डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा तो आप यहाँ से डेट ऑफ बर्थ चूज कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपका एनरोलमेंट नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा जो कि आपके ग्रेजुएशन के रोल नंबर से। फिर आपको सेव पे क्लिक कर देना है। तो मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के यहाँ पे सेव करता हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया, date of birth, email ID आपकी यहाँ पे है, मोबाइल नंबर यहाँ पे है। अब यहाँ पे बैक टू लॉगिन पेज पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपको जो डिटेल रजिस्ट्रेशन के बारे में मिली है उसको डाल के यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। अब आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है, डैशबोर्ड के नीचे यहाँ पे देखिए व्यू या कंप्लीट your profile, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको course name, part, enrolment number, roll number आपका यहाँ पे दिखाई देगा फाइनल ईयर का। उसके बाद नाम, पिता का नाम रेगुलर यहाँ पे हमने, उसके बाद यहाँ पे डिवीज़न आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा और यहाँ से आपका रिजल्ट पास ये भी लिखा रहेगा। Mobile mobile number, email ID, यहाँ तक का सारा डिटेल आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एड्रेस फिल करना है, address line one, address line two, address line three, pin code, state, city, student name यहाँ पे आपको हिंदी में टाइप करना है। और इसके बाद आपको फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो यहाँ पे आपको कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे दे रहा है कि पचास के बी का होना चाहिए। दोस्तों हमने देखिए यहाँ पे नाम अपना टाइप कर दीजिए। आप हिंदी में टाइप नहीं कर पा रहे हैं तो आप गूगल पे जाएंगे, इंग्लिश टू हिंदी यूनिकोड डाल देंगे यहाँ पे, फिर आप इंग्लिश में लिखेंगे, आपका ये हिंदी में कन्वर्ट करके देगा। यहाँ से आप इसे कॉपी कर लें या फिर इस पर क्लिक करेंगे, कॉपी आपका हो जाएगा, यहाँ ला के पेस्ट कर दीजिए। अब बात आती है फ़ोटो की। यहाँ फ़ोटो की मैक्सिमम साइज़ पचास के बी होनी चाहिए। फ़ोटो आप बढ़िया से क्लियर अपलोड करिए, क्योंकि जो फ़ोटो आप लगाएंगे वही सर्टिफिकेट में अपलोड होगी। जैसा कि देखिए मेरे केस में यहाँ पे क्या था, इनकी फ़ोटो क्लियर नहीं आई है, टेढ़ मेढ़ होके आई है, तो आप एकदम बढ़िया क्लियर लगाइएगा। फ़ोटो अपलोड करने के लिए आप चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे।
जहाँ पे आपकी फ़ोटो रखी है उसे वहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे फ़ोटो का आपका प्रीव्यू दिखेगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पे बैचलर डिग्री का आपका ग्रेजुएशन का पूरा डिटेल फिल करना है तीनों साल का। यहाँ पे first year, second year, third year, roll number first year का, सेकेंड ईयर का, फाइनल ईयर का आपको यहाँ पे लिख के आएगा। उसके बाद पासिंग ईयर यहाँ पे आपको टाइप करना है। फिर एनवायरनमेंट स्टेटस यहाँ पे दिखा रहा है कि किस ईयर आपने पास किया है, पास। उसके बाद कॉलेज नेम आपको डालना है। देखिए ये पर्यावरण वाला जब आप जिस ईयर में डाल देंगे तो दूसरे ईयर का ऑटोमेटिक हो सकता है बंद हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ से आपको कॉलेज का नाम डालना है। फिर यहाँ से आपकी डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, आपको मार्कशीट अपलोड करनी है। दोस्तों यहाँ पे हमने इन्वायरमेंट का जो पेपर था उसे हमने 2016 में पास किया था, इस वजह से यहाँ हम फर्स्ट ईयर में ही पास किया था, इस वजह से हमने यहाँ एनवायरनमेंट पास स्टेटस पे यस करेंगे और उसके बाद यहाँ से पासिंग ईयर हम डालेंगे। यहाँ से अपने कॉलेज का नाम और उसके बाद आपको यहाँ पे मार्कशीट अपलोड करनी है। यदि आपके पास रिजल्ट है तो तीनों में एक ही मार्कशीट अपलोड कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे चले आना है। अब यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर सर्विस लिखा है, या फिर आप यहीं पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे जैसे सिलेक्ट करेंगे आपको देखिए पूछ रहा है डॉक्यूमेंट सर्विस, मार्कशीट करेक्शन, तो हमें डॉक्यूमेंट सर्विस पे क्लिक करना है, हमें करेक्शन नहीं कराना है। अब यहाँ पूछ रहा है डिग्री चाहिए कि माइग्रेशन चाहिए, तो हमें डिग्री चाहिए। माइग्रेशन की आवश्यकता तब पड़ती है जब आप एक यूनिवर्सिटी से दू, दूसरी यूनिवर्सिटी में जाते हैं। तो अब यहाँ पे भी देखिए आपका डिटेल मांग रहा है, ये स्कैन कॉपी ऑफ फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। उसके बाद scan copy of original current marksheet, जो आपकी मार्कशीट है उसकी, and scan copy of original Aadhaar card की आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। फिर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे कोर्स सेलेक्ट कर लेना है, bachelor of art part third. फिर यहाँ पे आपको टोटल फीस देनी है, दो सौ रुपये फीस यहाँ पे सेलेक्ट होके आ रही है। सेव्ड पे क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पे फ़ोटोग्राफ अपनी अपलोड करेंगे, मार्कशीट अपलोड करेंगे और यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड करना है। साइज़ यहाँ पे देखिए दे रहा है जेपीजी, पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हैं, जेपीजी दो सौ के बी का जो है यहाँ पे साइज़ होना चाहिए अप टू। दोस्तों यहाँ पे देखिए ध्यान देना है आपको, कलर कॉपी आप मांग रहा है, यहाँ पे कलर कॉपी आपको तो ओरिजिनल लगानी है, आपको फ़ोटो कॉपी यहाँ पे कहीं भी लगानी नहीं है। तो यहाँ पे मैं चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ हमने तीनों चूज कर ली है, फ़ोटो, ग्रेजुएशन की मार्कशीट और उसके बाद आधार कार्ड। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको सीधे सेव पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों दोस्तों देखिए यहाँ पे आगे बढ़ गया है। अब यहाँ पे आपको debit card, internet banking, UPI किसी से भी पेमेंट कर देना है। तो मैं यहाँ पे यूपीआई से करता हूँ। आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी डालनी है। उसके बाद वैलिडेट यूपीआई आईडी पे करने के बाद पे नाउ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यूपीआई से नहीं ले रहा था, इस वजह से मैं यहाँ पे Q U P I Q R code पे करके देख लेता हूँ इससे लेता है या नहीं। तो ये क्यू आर कोड ओपन हो गया है दस मिनट के लिए। अब मैं इसे पेमेंट करता हूँ। अपने फ़ोन में आपको किसी भी स्कैनर से स्कैन करके इसका पेमेंट कर देना है। दोस्तों दो सौ रुपये का पेमेंट यहाँ पे करा रहा है। तो प्रोसेसिंग हमारा हो रहा है, देखते हैं। पेमेंट हो गया है, हो गया देखिए पेमेंट, ये भी नेक्स्ट आगे जा रहा है।
दोस्तों इसके आगे का पार्ट रिसिप्ट कैसे प्रिंट करनी है और डिग्री कैसे डाउनलोड करनी है हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।